Hello everyone, this is Sumit Soni, your educator. Welcome back to my channel Scorecard Classes. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं class eight science N C E R T chapter third synthetic fibres and plastic. सबसे पहले हम बात करेंगे कि फाइबर्स क्या होते हैं। फाइबर्स होते हैं कपड़ों के रेशे, उनको अपन क्या बोलते हैं? फाइबर्स। और यहाँ हम बात कर रहे हैं SYNTHETIC FIBRES की। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो कपड़े हम पहनते हैं वो किससे बने होते हैं? फैब्रिक्स, है ना। तो फैब्रिक्स को हम एक्चुअली क्या बोलते हैं? कपड़ा। हम दुकानदार के पास जाते हैं, बोलते हैं कि भैया हमें ये फैब्रिक दिखा दो, ये फैब्रिक दिखा दो। तो अब एक्चुअली उनसे क्या मांग रहे हैं? कपड़ा ही मांग रहे हैं। तो कपड़ा किससे बना होता है? फैब्रिक्स। और जो फैब्रिक बना होता है वो किससे बना होता है? फाइबर्स। तो हम बोल सकते हैं कि फाइबर क्या है? एक रॉ मटेरियल है जिससे क्या बनता है? फैब्रिक। अब फाइबर्स हमें कहाँ कहाँ से मिलते हैं? फाइबर मिलता है या तो हमें नेचुरल सोर्स से मिल रहा है या फिर हमें मिल रहा है आर्टिफिशियल सोर्स से। तो नेचुरल सोर्स से जो हमें फाइबर मिलते हैं उनके नाम है कॉटन, वुल और सिल्क। ये तीनों फाइबर्स के बारे में हमने क्लास सेवन्थ में पढ़ा था। ये तीनों के तीनों हमें कहाँ से मिल रहे हैं? Natural source. Natural source मतलब या तो हमें प्लांट प्रोवाइड कर रहे हैं या फिर हमें एनिमल प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इन तीनों का हम बोलते हैं नेचुरल फाइबर्स, जो हमें प्लांट या एनिमल या फिर हम कह सकते हैं कि हमें नेचुरल सोर्स से मिल रहा है, तो हम उसको क्या बोलते हैं? Natural fibres. लेकिन हमारे चैप्टर का नाम है क्या? SYNTHETIC FIBRES. तो हम SYNTHETIC FIBRES के बारे में पढ़ेंगे। तो ऐसे फाइबर्स जो हमें आर्टिफिशियल सोर्स से मिलते हैं। अब आर्टिफिशियल सोर्स क्या है? या तो हम इन फाइबर्स को लैब, फैक्ट्रीज, इंडस्ट्रीज में तैयार कर रहे हैं। आर्टिफिशियल सोर्स से जो हमें फाइबर्स मिलते हैं उन फाइबर को हम क्या बोलते हैं? Synthetic fibres. Synthetic fibre के साथ साथ हम इन्हें मैनमेड फाइबर्स भी बोल सकते हैं और आर्टिफिशियल फाइबर्स भी बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये फाइबर्स ह्यूमन बींग्स द्वारा बनाए जा रहे हैं। तो हमारे बुक का थ्री पॉइंट वन टॉपिक है what are the synthetic fibres. अब हम देखेंगे SYNTHETIC FIBRES होते क्या है। ये तो हमें पता चल गया कि SYNTHETIC FIBRES हमें मिल कहाँ से रहे हैं, बट ये एक्चुअली में होते क्या है। आप अपने बुक के फिगर थ्री पॉइंट वन में एक नेकलेस की फ़ोटो देखोगे और दूसरी तरफ देखोगे कि पेपर क्लिप्स को ज्वाइन करके एक लॉन्ग चेन बनाई गई है। अब हम SYNTHETIC FIBRES के बारे में पढ़ रहे हैं, तो सिंथेटिक फाइबर में पहले हमें ये क्लियर होना चाहिए कि पॉलीमर क्या होता है। आप ये एग्जाम्पल देखो कि ये हमारी थ्रेड है, ठीक है। इस थ्रेड को मैंने छोटे छोटे बीड्स से क्या कर रखा है, बना रखा है। तो ये सारे बीड्स क्या हैं, दिखने में कैसे हैं, एक जैसे सेम नज़र आ रहे होंगे आपको। तो जो सेम स्मॉल, इनको बोलेंगे अपन स्मॉल यूनिट्स, और इन स्मॉल यूनिट्स को हम बोलते हैं मोनोमर। तो हम बोल सकते हैं कि जो पॉलीमर होता है वो चैन ऑफ स्मॉल यूनिट्स होता है। देखो अब ये पूरा जैसे ये नेकलेस है, ठीक है, ये किससे बना है, ये थ्रेड से तो कनेक्टेड है, और ये बना किससे है, बीड से। तो जो ये बीड है इस नेकलेस की क्या होगी, स्मॉल यूनिट। और ये स्मॉल यूनिट कुछ नहीं होता, एक केमिकल सब्सटेंस होता है जिसको अपन क्या बोलते हैं, मोनोमर।
इतना क्लियर हो गया। और बहुत सारे मोनोमर मिलकर फॉर्म क्या करते हैं, पॉलीमर। जैसे क्या हुआ कि ये नेकलेस है, इस नेकलेस में छोटे छोटे बीड्स हैं, तो ये छोटे छोटे बीड्स क्या कहलाएंगे, इसकी स्मॉल यूनिट। स्मॉल यूनिट मतलब मोनोमर कहलाएंगे। और इसने मिला के इसको क्या बनाया, ये क्या बन गया, पॉलीमर। कोई भी फाइबर जो होता है वो पॉलीमर की मैनी रिपीटिंग यूनिट्स होता है। ये मतलब एक पॉलीमर हो गया, फिर ऐसा जैसे सपोज करो ये पूरा एक पॉलीमर हो गया, फिर दूसरा पॉलीमर, फिर तीसरा पॉलीमर, फिर फोर्थ वन, तो ये सब के इतने सारे पॉलीमर्स मिलके क्या बनाते हैं, अपना फाइबर्स बनाते हैं। देख लेते हैं अपन चैन ऑफ स्मॉल यूनिट्स, जो कि क्या होता है, एक केमिकल सब्सटेंस होता है, उनको जिनको अपन क्या बोलते हैं, मोनोमर। और बहुत सारे मोनोमर बन मोनोमर मिलकर एक लार्ज यूनिट बनाते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, पॉलीमर। तो many such small units combine to form a large unit called है पॉलीमर। तो पॉलीमर हम क्या बोलेंगे, रिपीटिंग यूनिट्स ऑफ मोनोमर्स। इतना क्लियर हो गया। पॉली का मतलब होता है मैनी और मर का मतलब होता है पार्ट या फिर यूनिट। तो बहुत सारी यूनिट बहुत सारी यूनिट्स मिलके क्या बनाते हैं, पॉलीमर। अब हम देखते हैं कि नेचुरल फाइबर में भी पॉलीमर्स होते हैं। अब आप सोचो सिंथेटिक फाइबर में तो मैम ने पॉलीमर बता दिया, तो नेचुरल फाइबर में भी क्या होते हैं, पॉलीमर्स होते हैं। कैसे, एग्जांपल लेते हैं हम कॉटन का। कॉटन का जो पॉलीमर है उसका नाम क्या है, सेलुलोज। और जो सेलुलोज का मोनोमर है उसका नाम क्या है, ग्लूकोज। यानी कि हम बोल सकते हैं कि ग्लूकोज की बहुत सारी यूनिट आपस में मिलकर क्या बना रही है, सेलुलोज। और सेलुलोज मिलकर क्या बना रहा है, कॉटन। तो हम नेचुरल फाइबर्स का एग्जाम्पल लेके देखेंगे कि ग्लूकोज यहाँ पे क्या है, मोनोमर है। बहुत सारे ग्लूकोज आपस में मिलकर क्या बना रहे हैं, सेलुलोज। और ये सेलुलोज यहाँ पे क्या है, पॉलीमर है। और बहुत सारे पॉलीमर मिलकर क्या बना रहे हैं, फाइबर। और यहाँ पे फाइबर का नाम क्या है, कॉटन। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है three point two types of synthetic fibres. तो बहुत सारे सिंथेटिक फाइबर्स के टाइप है, लेकिन हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे about rayon, nylon, polyester, acrylic. ये चारों के चारों सिंथेटिक फाइबर बहुत इंपॉर्टेंट है, हम इनको बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, इसलिए हम इस चैप्टर में इन चारों के बारे में पढ़ेंगे। तो फर्स्ट हम पढ़ते हैं रेयॉन के बारे में। तो जो रेयॉन है वो किससे रिजेंबल करता है, रिजेंबल करता है सिल्क से। हमें पता है कि सिल्क फाइबर बहुत ही कॉस्टली फाइबर है, हमें बहुत अच्छा भी लगता है, सबको फैसिनेट करता है अपनी तरफ। तो सिल्क फाइबर किससे मिलता है, सिल्क वॉर्म से मिलता है। अब कीड़े बनाएंगे तो इसको बनने में भी बहुत टाइम लगेगा और बहुत ही कम क्वांटिटी में मिलेगा। कम क्वांटिटी में मिल रहा है इसका मतलब ये बहुत क्या होगा, महंगा होगा। तो हुआ क्या था कि जो आ, सिल्क फाइबर के बारे में सबसे पहले चाइना ने इसके बारे में पता लगाया था। तो चाइना ने क्या किया, सिल्क फाइबर बना तो लिया लेकिन बहुत सालों तक इसे छुपा के रखा। लेकिन जब दुनिया को इसके बारे में पता चला तो ये सिल्क फॉर्म जो सिल्क फाइबर था वो इतना मतलब दिखने में इतना सुंदर फाइबर था, पहनने में इतना कंफर्टेबल फाइबर था कि इसने सबको अपनी तरफ फैसिनेट किया। लेकिन हुआ क्या, ये बहुत महंगा फाइबर था तो हर किसी के बस की बात तो नहीं थी इसको ख़रीदने की।
तो हमारे साइंटिस्ट लोगों ने क्या सोचा कि हम इसे रिजेंबल करता हुआ, जैसे सिल्क तो नहीं बट सिल्क की तरह दिखता हुआ एक सिंथेटिक फाइबर बनाते हैं। तो उन्होंने नाइनटीन सेंचुरी के एंड में ऐसा फाइबर बना तो लिया और उस फाइबर का नाम उन्होंने दिया रेयन। तो हुआ क्या, at the end of nineteen century factories के अंदर साइंटिस्ट ने क्या किया कि केमिकल ट्रीटमेंट किया किसका, वुड पल्प का। वुड पल्प जैसे हमें पता है एक नेचुरल सोर्स है, लेकिन बहुत सारे प्रोसेस से गुजरता है, ह्यूमन बींग्स द्वारा बहुत सारे प्रोसेस से गुजरता है आर्टिफिशियली। तो इसलिए हमने इसका क्या, तो इसलिए ये क्या है, सिंथेटिक फाइबर्स। तो हमने देखा कि जो रेयन है वो रिजेंबल करता है सिल्क फाइबर से। तो पहले क्या था कि सिल्क फाइबर तो वो ईजिली अवेलेबल नहीं था, रेयन ईजिली अवेलेबल है। सेकंड, सिल्क क्या है, कॉस्टली है, और ये क्या है, इससे चीपर है। और इसका दूसरा यूज़ ये है कि dyed in a wide variety of colours को हम बहुत सारे कलर्स में डाई कर सकते हैं। सिल्क को ऐसा नहीं कर सकते, इसको हम ईजिली बहुत सारे कलर्स में डाई कर सकते हैं। तो हमारा क्या हुआ, सिल्क की तरह दिखने वाला हमें क्या मिल गया, रेयन मिल गया, और हमारा काम क्या हो गया, ईजी हो गया। आप ये देखोगे कि जब रेयन को हम कॉटन के साथ मिक्स करते हैं तो हमें बेडशीट मिलती है, आप इमेज में भी देख सकते हैं। और जब रेयन को हम वूल के साथ मिक्स करते हैं तो हमें क्या मिलता है, कारपेट। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है नायलॉन। तो नायलॉन भी क्या है, एक सिंथेटिक फाइबर है, बट ये फर्स्ट फुली सिंथेटिक फाइबर है। फर्स्ट फुली सिंथेटिक फाइबर का मतलब ये है कि जब हमने रेयन के बारे में पढ़ा था तो हमने इसमें एक नेचुरल सोर्स लिया था, क्या था, वुड पल्प, ठीक है। लेकिन नायलॉन में हमने कोई भी नेचुरल सोर्स नहीं लिया, without using any natural raw material. तो कोई भी रॉ मटेरियल नहीं लिया, ना ही हमने कोई भी रॉ मटेरियल प्लांट से भी नहीं लिया, एनिमल से भी नहीं लिया। तो हमने पूरा का पूरा ये नायलॉन किससे प्रिपेयर किया है, prepare from coal, water and air. तो आपको ये याद रखना है कि नायलॉन को बनाने के लिए हमने क्या यूज़ किया है, कोल, वाटर और एयर का यूज़ किया है। हमने कोई भी नेचुरल रॉ मटेरियल यूज़ नहीं किया है जो कि हमें प्लांट से मिलेगा या फिर एनिमल से। इसलिए नायलॉन को फर्स्ट फुली सिंथेटिक फाइबर बोलते हैं। तो आपको ये अच्छे से याद रखना है कि फर्स्ट फुली सिंथेटिक फाइबर कौन है, नायलॉन। याद करने का तरीका है नायलॉन, नाई से स्टार्ट हो रहा है, यानी कि नहीं, यानी कि कोई भी नेचुरल रॉ मटेरियल इसके अंदर यूज़ नहीं हो रहा है। नहीं नहीं मतलब नायलॉन, और कोई भी नेचुरल रॉ मटेरियल इसके अंदर यूज़ नहीं हो रहा है। ये वन मार्क्स में आपसे पूछा जा सकता है कि फर्स्ट फुली सिंथेटिक फाइबर कौन सा, या फिर आपसे ये पूछा जा सकता है कि ऐसा कौन सा सिंथेटिक फाइबर है जिसमें एक भी नेचुरल रॉ मटेरियल यूज़ नहीं होता। तो आपका आंसर क्या होएगा, नायलॉन, ठीक है। और ये किससे प्रिपेयर होता है, कोल से, वाटर से, एयर से। अब हम नायलॉन को क्यों यूज़ करते हैं, इसलिए यूज़ करते हैं कि नायलॉन बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, हाई स्ट्रेंथ, इसकी जो स्ट्रेंथ है वो बहुत ज़्यादा हाई है। ये किससे ज़्यादा हाई है, ये stronger than the steel wire. Steel wire की जो स्ट्रेंथ है उससे भी ज़्यादा हाई स्ट्रेंथ किसकी है, नायलॉन। इसलिए हम इसको यूज़ करते हैं रॉक क्लिम्पिंग के लिए। अब रॉक क्लिम्पिंग के लिए हमें क्या चाहिए, टेंट्स चाहिए और रोप्स चाहिए। तो हमें ऐसा मटेरियल चाहिए जिसकी स्ट्रेंथ बहुत हाई हो, और स्ट्रेंथ हाई किसकी है, नायलॉन की। और हम इस किस लिए यूज इसमें किस में यूज़ करते हैं, इसको हम पैरासूट्स में यूज़ करते हैं। तो आप अपने बुक के फिगर में देखोगे कि हम पैरासूट्स में और रॉक क्लाइंबिंग के लिए जो रॉक्स यूज़ होती है उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, नायलॉन। क्यों? क्योंकि इसकी स्ट्रेंथ क्या है, stronger than the steel wire. ठीक है, इतना समझ में आया आपको। तो हम इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं कि ये स्ट्रॉन्ग है, ये हमने देख लिया, और इसकी हाई स्ट्रेंथ है। इलास्टिक, इलास्टिसिटी क्या होता है, हम इसको कितना भी खींच ले लेकिन ये टूटेगा नहीं, इसको हम बहुत ज़्यादा देर तक इसको खींच के रख सकते हैं। सेकंड, लाइट वेट, इसका वेट क्या है, बहुत ही ज़्यादा लाइट है। लक्सरियस, इसमें एक शाइनी अपीयरेंस भी है, ठीक है। और सबसे सबसे अच्छी बात है ये ईजी टू वॉश है, इसको बहुत ईजिली हम वॉश कर सकते हैं। तो ये इसकी ऐसे कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो इस नायलॉन को एज ए बहुत इंपॉर्टेंट सिंथेटिक फाइबर बनाता है। अब हम देखेंगे आपकी बुक की एक्टिविटी थ्री पॉइंट वन में। ये एक्टिविटी थ्री पॉइंट वन आपको बता रही है कि स्ट्रेंथ ऑफ फाइबर क्या है। तो आपको क्या लेना है, एक स्टैंड लेना है लोहे का, ठीक है। इसमें हमें थ्रेड लगानी है और थ्रेड के यहाँ पे एक पेन लगाना है। तो इसमें क्या करना है कि हमें वन बाय वन है ना वेट पुटअप करना है इसके अंदर। तो सपोज करो हमने इसके अंदर टेन ग्राम डाला, फिर ट्वेंटी ग्राम डाला और फिर थर्टी। तो हमें धीरे धीरे टेन ग्राम इसका इंक्रीज़ करते रहना है। तो ये थ्रेड क्या होगी, एक बार तो हम कॉटन की थ्रेड लेंगे और ये सारे वेट इसके अंदर डालेंगे, तो हम ये देखेंगे कितना वेट होने के बाद ये थ्रेड क्या हो गया, यहाँ से टूट गया। सपोज करो हमने कॉटन का लिया और हमने थर्टी ग्राम डाला, इसके बाद ये क्या हो गया, टूट गया। तो इस कॉटन के जो फाइबर के वो स्ट्रेंथ कितनी है, थर्टी ग्राम पे, ठीक है। अगर सपोज करो हमने नेक्स्ट लिया वुल लिया और वुल के अंदर हमने फिफ्टी ग्राम डाल दिया, उसके बाद ये टूटा, तो इसकी स्ट्रेंथ कितना होल्ड करने की कैपेसिटी कितनी है, फिफ्टी ग्राम तक। तो हमें फर्स्ट कॉटन लेना है, वुल लेना है, पॉलिस्टर, सिल्क और नायलॉन। तो हमें बहुत सारे सिंथेटिक और अपन नेचुरल फाइबर्स भी ले सकते हैं और उनकी हम स्ट्रेंथ देखेंगे कि किस कौन सबसे ज़्यादा वेट होल्ड कर सकता है। तो सबसे ज़्यादा वेट कौन होल्ड करेगा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि सबसे ज़्यादा वेट कौन होल्ड करेगा। ऑफकोर्स सबसे ज़्यादा वेट होल्ड करेगा नायलॉन की, इसकी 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 इस, क्योंकि ये stronger than a steel wire. तो सबसे ज़्यादा वेट इसके अंदर आप मान लो टू के जी वेट भी रख दिया आपने, तब भी नायलॉन की जो थ्रेड है वो नहीं टूटेगा। अब हमारा नेक्स्ट सिंथेटिक फाइबर है पॉलीएस्टर। हम इससे पहले रेयॉन के बारे में पढ़ चुके हैं, नायलॉन के बारे में, अब हम पढ़ रहे हैं पॉलीएस्टर के बारे में। तो पॉलीएस्टर को भी हम as a dress material use करते हैं। क्यों? इसके दो मेन रीज़न है। Does not get wrinkled easily, ये बहुत जल्दी रिंकल्ड नहीं हो सकता। इसका मतलब हमने कपड़ा पहना और पहनने के बाद भी क्या लग रहा है कि भैया ये तो प्रेस कर, करके हमने रखा है। सेकंड रीज़न है ईजी टू वॉश, बहुत ईजिली ये वॉश हो जाता है। कि आपने देखा होगा कि छोटे जो बच्चे होते हैं स्कूल में आजकल उनके जो ड्रेस यूज़ कर ड्रेस का जो मटेरियल यूज़ करते हैं उसमें हम पॉलिएस्टर यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि छोटे बच्चे हैं तो ऑफकोर्स वो अपने ड्रेसेस को बहुत जल्दी गंदा करेंगे, तो उनके पेरेंट्स को कपड़े धोने में क्या दिक्कत नहीं हो, तो इसलिए उनके जो ड्रेस मटेरियल का जो कपड़ा यूज़ कर रहे हैं आजकल स्कूल में वो कौन सा यूज़ कर रहे हैं, पॉलिएस्टर में। क्यों? क्योंकि वो ईजी टू वॉश है। सेकंड हम देखेंगे कि पॉलिएस्टर का बेस्ट एग्जांपल है टेरेलिन। टेरेलिन क्यों? क्योंकि drawn into very fine fibres that can be woven like any other yarn. जैसे हम धागे को बुन बुनाई कर सकते हैं ना धागे की, वैसे ही हम टेरेलिन को इतने फाइन पार्टिकल्स में डिवाइड करके उसको धागे की तरह बुनाई कर सकते हैं, मतलब इतना फाइन पार्टिकल में हम उसको डिवाइड कर सकते हैं। सेकेंड पेट, पॉलीथाइलिन टेरीथैलेट, ठीक है। तो आपको ये पेट का तो ये फुल फॉर्म आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि वन मार्क्स में आ सकता है कि पेट क्या होता है। पॉलीथाइलिन टेरीथैलेट किस में काम आता है ये? Making bottles, utensil, films and wires. तो जो हम घर में जो अपने यूटेंसिल्स यूज़ करते हैं प्लास्टिक के, आप देखोगे, और जो बॉटल्स पानी जो पानी की पीने की जो बॉटल्स यूज़ करते हैं वो किस मटेरियल से बना हुआ है? पैट से। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेकंड हम देखेंगे कि जो टेरेलिन है, टेरेलिन की साइड में क्या आ रहा है? टर, और पॉलीएस्टर का क्या आ रहा है यहाँ पे? टर। तो पॉलीएस्टर का एग्जाम्पल क्या है? टेरेलिन। आपको ये एग्जाम्पल याद होना चाहिए, टेरेलिन भी इंपॉर्टेंट है और पेट भी इंपॉर्टेंट है। हम फिर देखते हैं कि जो पॉलीएस्टर है, यानी कि पॉली प्लस एस्टर, यानी कि जो रिपीटिंग यूनिट है, जो यहाँ पे हमारा केमिकल सब्सटेंस है वो क्या है? एस्टर, ठीक है। यानी कि जो एस्टर मोनोमर है इसकी रिपीटिंग यूनिट से हमारे पास क्या बन रहा है? पॉलीएस्टर। पॉलीएस्टर के और भी फेमस एग्जाम्पल है पॉलीकॉट, पॉलीवुल और टेरिकॉट। टेरिकॉट तो नॉर्मली हम घर में भी सुनते हैं, हमारी मम्मी जब शॉप में जाते हैं बोलते टेरी, अरे ये तो टेरिकॉट का कपड़ा है, हमें तो प्योर कॉटन का चाहिए, ठीक है। तो हम देखेंगे कि जो पॉलीकॉट है ये बना है किससे? पॉलीएस्टर से बना हुआ है पॉलीकॉट प्लस कॉटन। क्यों? कॉटन का सी ओ टी यहाँ पे और पॉलीएस्टर का पॉली, तो ये दो फैब्रिक से बना हुआ है, किससे? पॉलीएस्टर और कॉटन। उसी तरह पॉलीवुल है, किससे बना हुआ है? पॉलीवुल किससे बना हुआ है? Polyester plus wool, polyester plus wool से हमारे पास क्या बना हुआ है? पॉलीवुल। तो ये हमारे क्या है, ये दो टेरेलिन और पेट क्या हमारे पॉलीएस्टर के एग्जाम्पल है, और ये दोनों एग्जाम्पल आपको याद होने चाहिए। अब हमारा नेक्स्ट सिंथेटिक फाइबर है एक्रेलिक। एक्रेलिक के बारे में देखेंगे कि रिजेंबल करता है किसको? वुल को। तो आपको पहले तो ये याद होना चाहिए कि एक्रेलिक किससे रिजेंबल शो करता है? वुल से। तो सर्दियों के टाइम पे अभी जो मार्केट में हमें स्वेटर, शॉल्स और ब्लैंकेट्स मिल रहे हैं, हमें लगता है कि यार ये तो ऊनी कपड़ों का बना हुआ है, ऊनी फाइबर से बना हुआ है, बट ऐसा नहीं है। जो आजकल रिसेंटली जो मार्केट में जो स्वेटर, शॉल्स और ब्लैंकेट्स मिलते हैं वो किससे बने हुए हैं? एक्रेलिक। क्यों? क्योंकि ये रिजेंबल करता है वुल से। अब वुल क्या है? नेचुरल फाइबर है, नेचुरल फाइबर है तो वो क्या हो गया? एक्सपेंसिव होगा, और ये क्या है? चीपर।
दूसरी बात यह है कि वैरायटी ऑफ कलर्स में अवेलेबल है, हमें वाइड वैरायटी ऑफ कलर्स में हमें ये मिलेगा। थर्ड है ड्यूरेबल, ये ज़्यादा चलता है। एंड अफोर्डेबल, अफोर्डेबल मतलब वही चीपर, हमारे पॉकेट फ्रेंडली। हम अब देखो जो नेचुरल फाइबर हमारा वूल हम उसको ख़रीदने जाएंगे तो वो एक्सपेंसिव होगा, तो हर किसी के बस की बात तो नहीं कि एक्सपेंसिव वूल को ख़रीदे। अब उससे रिजेंबल करता हो करता हुआ प्रोडक्ट हम खरीद सकते हैं, तो हम एक्रेलिक को ईजिली ख़रीद सकते हैं क्योंकि वो क्या है, अफोर्डेबल है। दूसरा हम ये देखेंगे कि सिंथेटिक फाइबर्स को जब हम बर्न करते हैं तो वो ईजिली मेल्ट हो जाते हैं ऑन हीटिंग। बस सिंथेटिक फाइबर का एक ही डिसएडवांटेज ये है कि ये मेल्ट्स हो जाते हैं ऑन हीटिंग। क्या है, बर्निंग ऑफ नेचुरल फाइबर और सिंथेटिक फाइबर में आप देखोगे कि जब हम नेचुरल फाइबर को बर्न करते हैं तो वो ईजिली बर्न नहीं होते, ईजिली मेल्ट नहीं होते, लेकिन जब सिंथेटिक फाइबर थोड़े से हीट में क्या होते हैं, बहुत जल्दी मेल्ट हो जाते हैं। तो हमें ये सजेस्ट किया जाता है कि कोई भी लेडी अगर किचन में काम कर रही है, उसने सिंथेटिक फाइबर पहन रखा है, तो किचन में काम करते समय उस फाइबर को नहीं पहने, क्योंकि क्या होता है वो ईजिली मेल्ट हो जाता है ऑन हीटिंग और आपकी बॉडी पे क्या हो जाता है, स्टिक हो जाता है। तो जो आप जो कि आपके लिए बहुत ही परेशानी वाला काम है। तो ये तो ईजी नहीं है ना कि मतलब कपड़ा मेल्ट हुआ और बॉडी पे स्टिक हुआ, ठीक है, जलने के कारण कपड़ा मेल्ट हुआ लेकिन बॉडी पे तो स्टिक नहीं होगा। नेचुरल फाइबर कभी भी बॉडी पे स्टिक नहीं होता। सिंथेटिक फाइबर मेल्ट होने के बाद क्या होता है, बॉडी पे स्टिक हो जाता है। तो ये सिर्फ यही इसका एक ऐसा डिसएडवांटेज है। अब हम अपनी बुक की एक्टिविटी थ्री पॉइंट टू देखते हैं। थ्री पॉइंट टू क्या है, बहुत ही इंटरेस्टिंग सी एक्टिविटी है। आपको क्या करना है, टू क्लॉथ लेने हैं। तो जो दोनों ही कपड़े लोगे आप जनरली हाफ मीटर के ले लो, लेकिन एक आपको लेना है क्या, नेचुरल, एक तो अपन को नेचुरल फाइबर लेना है और दूसरा जो हमको लेना है वो क्या है, सिंथेटिक फाइबर। फिर इन दोनों को क्या करना है, सेम अमाउंट ऑफ वाटर के अंदर हमें डीप करके रखना है। हमने ये दो बकेट्स ले लिए और इन दोनों बकेट्स के अंदर सेम अमाउंट ऑफ वाटर रखा। सपोज करो हमने वन लीटर वाटर इसके अंदर रखा, एक के अंदर हमने डाला अपना नेचुरल फाइबर और दूसरे के अंदर डाला हमने अपना सिंथेटिक फाइबर। नेचुरल फाइबर के अंदर हम अपना स्वेटर डाल सकते हैं, वूल, ठीक है, हमने स्वेटर डाल के, आप भी अपने घर में एक्टिविटी करके देखना कि एक बकेट के अंदर एक लीटर पानी लेके आप स्वेटर डाल के देखना। तो अब स्वेटर डालोगे तो एक लीटर से तो काम चलेगा ही नहीं। चलो आप चार लीटर लेके देख लेना, ठीक है, चार लीटर चार लीटर पानी लेना दोनों बकेट में, एक में आपको क्या डालना है, स्वेटर डालना, और एक में आप सबसे बेस्ट एग्जांपल डाल सकते हो नायलॉन। नायलॉन से बना हुआ कोई भी कपड़ा इजीली आपके घर में होगा, और दूसरे बकेट में आपको डालना है क्या, नायलॉन। फिर आपको ये देखना है कि जब डुबोने के बाद जब हम इसको निकालेंगे तो किसने किस फाइबर ने सबसे ज़्यादा पानी सोख किया। हम ये देख सकते हैं कि वॉल्यूम ऑफ वाटर किसके अंदर ज़्यादा बचा है, किसके अंदर कम बचा है। तो ऑब्वियसली आपने देखा होगा जब हम भी ऊनी कपड़े धोते हैं तो हमें ज़्यादा पानी चाहिए होता है, और जो ऊनी कपड़े को हम बकेट के अंदर डुबो के बाहर निकालते हैं तो वो कितने होते हैं, हैवी। यानी कि हम ये देखेंगे जो नेचुरल फाइबर है वो पानी ज़्यादा क्या कर रहे हैं, सोख कर रहे हैं। तो इसका मतलब जो बकेट ए के अंदर है इसमें पानी क्या होगा, कम, लेस बचा।
ठीक है, इसके अंदर वाटर क्या होएगा, वाटर का वॉल्यूम बकेट ए के अंदर क्या होगा, कम बचेगा, लेस बचेगा। वही दूसरी जो बकेट हमने ली है जिसके अंदर हमने सिंथेटिक नायलॉन लिया है, इसके अंदर वॉल्यूम ऑफ वाटर क्या बचेगा, ज़्यादा। दूसरी हमें इस एक्टिविटी में ये देखना है कि जब हम स्वेटर को धूप में सुखाएंगे और नायलॉन को धूप में सुखाएंगे तो सबसे पहले कौन सूखेगा, तो नायलॉन ही सूखेगा सबसे पहले। ठीक है, स्वेटर को तो सूखने में बहुत टाइम लगता है, नायलॉन को क्या सूखने में ईजी टाइम, कम टाइम लगता है। तो आप ये देखोगे कि सिंथेटिक फाइबर के दो फायदे हो गए हमें, क्या, एक तो उनको धोने के लिए हमें क्या चाहिए, पानी की बहुत कम नीड है, ठीक है, और सेकंड क्या है, वो ईजिली सूख जाते हैं। तो हम कौन सा प्रेफर करेंगे, सिंथेटिक फाइबर यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि नेचुरल फाइबर ज़्यादा पानी यूज़ करेगा, उसकी बकेट में जो वॉल्यूम ऑफ वाटर जो लास्ट में बचेगा वो कम बचेगा, और दूसरा ये धूप में इनको सुखाएंगे तो उसको सूखने भी क्या लगेगा, ज़्यादा टाइम लगेगा। तो एक्टिविटी थ्री पॉइंट टू से हमें दो प्रॉपर्टीज़ पता चली सिंथेटिक फाइबर की, एक कि उनको धोने के लिए हमें कम पानी चाहिए और सेकंड वो बहुत जल्दी ड्राई हो जाते हैं। तो मैंने अभी रेयॉन, नायलॉन, पॉलिएस्टर, एक्रिलिक की जितनी भी प्रॉपर्टीज़ बताई है कि हम इन सारे सिंथेटिक फाइबर्स को क्यों प्रेफर कर रहे हैं, वो सारे के सारे किस में चेंज हो जाएंगे, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सिंथेटिक फाइबर, और उनका जस्ट अपोजिट क्या हो जाएगा हमारे लिए, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ नेचुरल फाइबर। अब हम पढ़ने जा रहे हैं बहुत ही important topic, characteristics of synthetic fibre. जितने भी हम सिंथेटिक फाइबर के बारे में हमने बात की, नायलॉन, रेयॉन के बारे में, पॉलिएस्टर, एक्रिलिक, उनकी जो प्रॉपर्टीज़ है उन सबको कंबाइन करके, उन सबको मर्ज करके हमने यहाँ पे लिखी हुई है, जो कि क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सिंथेटिक फाइबर्स। तो हम एक एक करके सिंथेटिक फाइबर के कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं। तो हमने इससे पहले में जो एक्टिविटी देखी उसमें हमने क्या देखा था कि ड्राई अप क्विकली, जो सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं वो ईजिली ड्राई हो जाते हैं, यानी कि हम उनको सुखाने के लिए ज़्यादा टाइम, मतलब हम जब उनको धूप में सुखाते हैं तो उनको सूखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। सेकंड, ड्यूरेबल, ये ज़्यादा चलते हैं। हम कोई भी कपड़ा ले लेते हैं सिंथेटिक फाइबर का, वो तीन से चार साल ईजिली चलता है। थर्ड है लेस एक्सपेंसिव। सबसे जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है वो क्या है, लेस एक्सपेंसिव। जो नेचुरल सोर्स से जो हमें नेचुरल फाइबर्स मिल रहे हैं वो बहुत ही एक्सपेंसिव होते हैं, हर कोई उसको नहीं खरीद सकता। तो हमने सब सारे नेचुरल फाइबर्स के क्या किया, रिजेंबल में सिंथेटिक फाइबर्स बना दिए। क्यों? क्योंकि सारे के सारे क्या है, लेस एक्सपेंसिव है, तो ईजिली क्या होंगे, अफोर्डेबल होंगे। फोर्थ है ईजिली अवेलेबल, मार्केट में ही ईजिली अवेलेबल है। कोई नेचुरल सोर्स मान लो असम में ही बनता है सिल्क, जैसे सपोज करो कि सिल्क असम में है तो वहाँ के लोकल मार्केट में सिल्क ज़्यादा मिलेगा और राजस्थान में सिल्क बनता नहीं तो राजस्थान के अंदर सिल्क नहीं सिल्क नहीं मिलेगा। तो वहाँ की तो मार्केट में भी क्या है, ईजिली अवेलेबल नहीं है natural fibre, but synthetic fibre market में ईजिली अवेलेबल है। फिफ्थ है ईजी टू मेंटेन, इनको मेंटेन रखना भी क्या है, ईजी है, और ईजी टू वॉश, वॉश करना भी इनको ईजी है। हमारा क्या है, रिंकल्ड फ्री, किसी भी सिंथेटिक फाइबर में ईजिली रिंकल्ड नहीं आते हैं।
बट एक ही डिसएडवांटेज है, मेल्ट्स ऑन हीटिंग। ये हीट करने पे क्या हो जाते हैं, मेल्ट। अगर आपसे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सिंथेटिक फाइबर में एडवांटेजेस पूछे या फिर उसके प्रॉपर्टीज़ पूछे कि क्यों हमें सिंथेटिक फाइबर प्रेफर करना चाहिए नेचुरल फाइबर, तो आप ये सब लिखेंगे। बट इसका एक ही डिसएडवांटेज क्या है, ये मेल्ट्स ऑन हीटिंग। आज के लिए बस इस चैप्टर में इतना ही। होप सो ये चैप्टर आपको समझ में आएगा। अब हम हमारी नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम इस चैप्टर के पार्ट टू को डिस्कस करेंगे। और उससे पहले अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। लाइक और सब्सक्राइब भले ही मत कीजिएगा, बट अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कीजिएगा, क्योंकि ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए stay healthy and good. Hello everyone, I am your educator Sumit Soni. Welcome back to my channel Scorecard Classes. Today we will discuss class eight Science N C E R T Chapter three Synthetic Fiber and Plastic. यह वीडियो इस चैप्टर का पार्ट टू है। पार्ट वन में हम पढ़ चुके हैं about what are the synthetic fibres, जिसमें हमने पढ़ा था कि synthetic fibres made up from polymer. उसके अंदर हमने पढ़ा था types of synthetic fibre, nylon, acrylic, polyester, rayon, है ना, and the characteristics of synthetic fibre. आज हम पढ़ने जा रहे हैं अबाउट प्लास्टिक। अगर आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखा तो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगी, आप वहां जाके चेकआउट कर सकते हैं। अब हम पढ़ते हैं हमारे टॉपिक थ्री पॉइंट फोर में plastic. You guys are very familiar with the term plastic, क्योंकि हम अपने डेली रूटीन में बहुत सारे प्रोडक्ट्स देखते हैं जो प्लास्टिक से बने हुए हैं। मुझे तो ऐसा लगता है कि हमारे जो घर में आसपास जितना भी हम देखते हैं तो प्लास्टिक के मटेरियल ही सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं। तो होता है क्या है, जैसे सिंथेटिक फाइबर पॉलीमर है, ठीक है ना, वैसे ही प्लास्टिक भी किससे बना हुआ है, पॉलीमर से बना हुआ है। अब हम इनका स्ट्रक्चर देखते हैं। All plastics do not have the same type of arrangement. अब हम अपने आसपास जितने भी प्लास्टिक देखते हैं तो हमको तो देखने के बाद तो यही लगता होगा कि जितने भी प्लास्टिक है उनका अरेंजमेंट क्या है, सेम। ऐसा नहीं है, ठीक है। डिफरेंट टाइप्स के अरेंजमेंट मिलते हैं हमें प्लास्टिक के अंदर। तो first one is linear. Linear जैसे हम जानते हैं, लीनियर वर्ड क्या होता है, एक सिंपल लाइन, ठीक है। तो अगर किसी प्लास्टिक का स्ट्रक्चर लीनियर बना हुआ है ऐसे, ठीक है, यहाँ पे भी इन्फिनाइट यूनिट्स है, यहाँ पे भी क्या है, इन्फिनाइट यूनिट्स है, तो उसको क्या हम बोलेंगे, लीनियर स्ट्रक्चर। ऐसे ऐसे प्लास्टिक जो लीनियर स्ट्रक्चर में है, मतलब सिंगल लाइन में जा रहे हैं, एक लीनियर पैटर्न फॉलो कर रहा है, उसको हम बोलते हैं linear plastic. And cross linked. अब क्रॉस लिंक्ड का मतलब तो सब जानते हैं, क्रॉस लिंक्ड क्या होता है, आपस में क्रॉस होना। अगर इन्हीं अगर मैं इसी के नीचे इसको क्रॉस लिंक कर दूं, है ना, ये दो लीनियर प्लास्टिक मैंने ले लिए और आपस में इनको मैंने क्या किया, क्रॉस लिंक, तो ये भी क्या बन जाएंगे, क्रॉस लिंक्ड प्लास्टिक। इसका मतलब ये कि ये आपस में पहले लीनियर वाले में तो क्या थे, ये आपस में ऐसे हॉरिजॉन्टली कनेक्टेड थे। अगर ये वर्टिकली भी कनेक्टेड होंगे इस वाले पार्ट से, तो इसको हम क्या बोलेंगे, क्रॉस लिंक। अगर आपके एग्जाम में अरेंजमेंट पूछा जाता है प्लास्टिक का तो आपको क्या बताना है, लीनियर अरेंजमेंट बताना है। Second one is cross link. इसके अंदर कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको दो लीनियर अरेंजमेंट करके उनको आपस में परपेंडिकुलरली क्या करना है, कनेक्ट कर देना है। ठीक है, इतना आ गया आपको समझ में। अगर आप चारों तरफ नज़र घुमा के देखोगे तो आपको सिर्फ प्लास्टिक प्लास्टिक नज़र आएगा। अब आपके माइंड में क्वेश्चन होगा कि हम प्लास्टिक ही क्यों यूज़ करते हैं। तो प्लास्टिक की कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं जिसकी वजह से हम प्लास्टिक यूज़ करते हैं। First, available in all possible shape and size. In plastic को किसी भी शेप और साइज़ में मोल्ड कर सकते हैं। Second one, easily mouldable. Mouldable का मतलब क्या है, it can be shape in any form. हम किसी भी शेप में इसको मोल्ड कर सकते हैं। तो हमारे लिए तो बहुत ईजी हो गया कि हमें किसी भी शेप का कुछ भी प्रोडक्ट चाहिए, हम वो प्रोडक्ट किसी बना सकते हैं प्लास्टिक से। सेकेंड है रिसाइकल। प्लास्टिक को हम दोबारा यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी प्रॉपर्टी है प्लास्टिक की कि हम प्लास्टिक को दोबारा रिसाइकल, एक प्रोडक्ट बनाया है हमने प्लास्टिक का, उसको हमने यूज़ कर लिया, उसको डिफॉर्म करके फिर हमने उसी प्लास्टिक से दूसरा प्रोडक्ट बना लिया। सेकेंड रीयूज़, हम प्लास्टिक को बार बार यूज़ कर सकते हैं। सपोज़ करो प्लास्टिक का कोई कंटेनर है, किसी उसके अंदर कुछ अपने खाने खाने की चीज़ आई है प्लास्टिक के अंदर, हम उसको वो जब वो खाली हो जाएगा तो हम उसको दोबारा यूज़ कर लेंगे। ठीक है। एंड कलर, प्लास्टिक को तो जैसे मैंने आपको बताया डिफरेंट टाइप ऑफ कलर में प्लास्टिक अवेलेबल है। मेल्टेड प्लास्टिक को हम ईजिली मेल्ट कर सकते हैं। प्लास्टिक का कोई भी प्रोडक्ट आप लो और उसको आप बर्नर के ऊपर रखोगे तो वो क्या हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है वो है रोल्ड इनटू शीट्स। प्लास्टिक को हम पतली पतली शीट्स में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं एंड इनटू वायर्स टू, और हम उसको प्लास्टिक को वायर्स में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो प्लास्टिक हमें एक ऐसा प्रोडक्ट मिल गया जिसको हम रिसाइकल कर सकते हैं, रीयूज़ कर सकते हैं, मेल्टेड हो जाता है जिसको हम शीट्स और वायर्स में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो प्लास्टिक का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है पॉलीथीन। इस वर्ड से भी आप बहुत सभी लोग फैमिलियर होंगे क्योंकि पॉलीथीन बैग्स हम घर के अंदर यूज़ करते हैं। तो पॉलीथीन क्या है, प्लास्टिक का एग्जाम्पल है। तो कुछ प्लास्टिक्स क्या होते हैं, ईजिली बैंड हो जाते हैं। आप देखोगे किसी प्लास्टिक को लिया आपने, उसको बैंड किया, वो ईजिली बैंड हो गया। लेकिन कुछ ऐसे प्लास्टिक भी हैं जो ईजिली बैंड नहीं होते। अगर आप फोर्स लगाते हो उन प्लास्टिक को बैंड करने के लिए तो वो क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं। फिर आपने देखा होगा किसी प्लास्टिक के अंदर अगर हम हॉट वाटर डालते हैं तो कुछ प्लास्टिक क्या होते हैं, डिफॉर्म हो जाते हैं। अगर लेकिन किसी प्लास्टिक के अंदर हम हॉट वाटर डालें और वो डिफॉर्म नहीं होंगे। तो प्लास्टिक्स की बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं कि कुछ प्लास्टिक क्या ईजिली बैंड हो जाते हैं, कुछ ईजिली बैंड नहीं होते, कुछ हॉट वाटर डालने के बाद डिफॉर्म हो जाते हैं और कुछ डिफॉर्म नहीं होते। तो ऐसे प्लास्टिक्स को हमने दो कैटेगरी में डिफाइन किया हुआ है। First one is thermoplastic and second one is thermosetting plastic. अब हम मूव ऑन करते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे जो कि है थर्मोप्लास्टिक एंड थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। अगर ध्यान से आप इन दोनों टर्म्स को देखोगे तो सिर्फ सेटिंग का ही डिफरेंस है।
अगर इसमें से सेटिंग हटा दोगे तो ये क्या बन जाएगा, थर्मोप्लास्टिक। तो पहला प्लास्टिक है हमारा thermoplastic and second one is thermosetting plastic. अब आप सोचोगे थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक में क्या डिफरेंस होता है। ये डिफरेंस होता है, ये डिफरेंस ही लिखे हुए हैं मैंने। डिफॉर्म्ड ईजिली ऑन हीटिंग, ऐसे प्लास्टिक जो हीट करने पर ईजिली डिफॉर्म्ड हो जाते हैं, जिनकी शेप चेंज हो जाती है, वो तो क्या होते हैं अपने थर्मोप्लास्टिक। थर्मोसेटिंग को देखते हैं, मोल्डेड वंस, एक बार अगर इनको बना दिया गया, can not be soften by heating, इसको हम दोबारा डिफॉर्म करके दूसरी शेप नहीं दे सकते। तो हम देखेंगे थर्मोप्लास्टिक में हमने एक बार प्लास्टिक बनाया, उसको हमने हीट किया, डिफॉर्म करके उसकी शेप हमने चेंज कर दी। बट थर्मोसेटिंग में अगर एक बार प्लास्टिक को हमने बना दिया तो हम उसको हीट देके डिफॉर्म नहीं कर सकते और उसकी दूसरी शेप नहीं बना सकते। एक बार जो चीज़ बन गई वो बन गई। तो आप इनको याद करने का तरीका ये है कि इसमें सेटिंग नहीं है, इसमें क्या वर्ड यूज़ आ रहा है, सेटिंग, यानी कि एक बार बनाया तो वो चीज़ क्या हो गई, सेट हो गई। अब भैया तुम उसको कितना भी जला लो वो डिफॉर्म होके उसको हम दोबारा दूसरी शेप नहीं दे सकते। तो किस वर्ड से आप याद रखोगे, सेटिंग। एक बार जो बन गया वो अच्छे से सेट हो गया। सेकेंड डिफरेंस ये है, can be easily bend, इस वाले प्लास्टिक को हम ईजिली बैंड कर सकते हैं, बट थर्मोसेटिंग को can not be easily bend, इसको हम बैंड नहीं करेंगे। और ज़्यादा अगर हमें फोर्स लगा के इसको बैंड करने की कोशिश की तो इससे पहले मैंने आपको बताया तो ये क्या हो जाएंगे, डिफॉर्म हो जाएंगे, ये ब्रेक डाउन हो जाएंगे। ठीक है, इसका एग्जाम्पल है अपना polythene and P V C. Thermosetting का एग्जाम्पल है बैकेलाइट एंड मेलामाइन। तो थर्मोप्लास्टिक के जो एग्जाम्पल है ये किस किस पे यूज़ हो रहे हैं, टॉयज़ में, कॉम्स में, कंटेनर में और बहुत सारे ऐसे मटेरियल है जो हम डेली रूटीन में यूज़ करते हैं। थर्मोसेटिंग के जो एग्जाम्पल बैकेलाइट एंड मेलामाइन है ये किस किस में यूज़ हो रहे हैं, इलेक्ट्रिकल स्विच में। तो आप ये वाला पोर्शन उठा के यहाँ पे लिख सकते हैं, इलेक्ट्रिकल स्विचेस में यूज़ हो रहे हैं हैंडल्स ऑफ वेरियस यूटेंसिल। अब हम बात कर लेते हैं अबाउट बैकेलाइट एंड मेलामाइन। ये वाला जो टॉपिक है अपना थर्मोप्लास्टिक एंड थर्मोसेटिंग में, ये टू मार्क्स में थ्री मार्क्स में आपसे डिफरेंस पूछ सकता है। अगर उसको डेफिनेशन या अबाउट वन पर्टिकुलर प्लास्टिक के बाद बारे में पूछना होगा तो आपसे थर्मोप्लास्टिक के बारे में पूछेंगे क्या होता है, what are the thermoplastic, and second one is thermosetting plastic. या फिर वो आपसे एग्जाम में इनके बीच में डिफरेंस भी पूछ सकते हैं। इससे ज़्यादा अगर उसको हटके कुछ पूछना है तो आपसे पूछेगा uses of bakelite and properties of melamine and uses of melamine. तो हम बैकेलाइट के बारे में बात करते हैं। बैकेलाइट क्या होता है, poor conductor of heat and electricity. Bakelite की कौन सी प्रॉपर्टी होती है कि पुअर कंडक्टर होता है किसका, हीट का और इलेक्ट्रिसिटी का। अगर इस, इसके अंदर से हीट भी नहीं जा सकती, इसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी भी नहीं जा सकती, तो बैकेलाइट को हम किस में यूज़ करेंगे? अगर इसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी नहीं जा सकती तो हम इसको इलेक्ट्रिकल स्विचेज में यूज़ करेंगे। तो आप नोटिस करोगे जो आपके घर में जो इलेक्ट्रिकल स्विच होते हैं वो किससे बने हैं, सारे के सारे किससे बने हैं, बैकेलाइट से। क्यों? ताकि आपको इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगे। Second one, ये क्या है? पुअर कंडक्टर ऑफ हीट। तो हैंडल्स ऑफ वेरियस यूटेंसिल, जो आप जाके किचन में देखोगे जो कुकर का जो हैंडल में जो ब्लैक कलर का लगा हुआ किससे बना हुआ है? बैकेलाइट। कढ़ाई में पकड़ने के लिए दोनों तरफ जो ब्लैक कलर के लगे होते हैं वो भी किससे बना होता है? अपना बैकेलाइट। अब हम आते हैं मेलामाइन। मेलामाइन जैसे मैंने आपको बताया कि जो प्लेट्स हम शादी में यूज़ करते हैं, किसी फंक्शन में, प्लेट्स सारी किससे बनी होती है? मेलामाइन। क्यों? रेसिस्ट फायर। तो इसकी मेन प्रॉपर्टी क्या है? ये फायर को आगे बढ़ने से या फायर को जलने से क्या करता है? रोकता है। टॉलरेट हीट, इसमें इतनी कैपेसिटी होती है कि हाई हीट को भी टॉलरेट कर सकता है, सहन कर सकता है। तो हम मेलामाइन से क्या बना रहे हैं? Floor tiles. आपने देखा होगा आपके घरों में टाइल्स यूज़ होती है, वो किससे बनी हुई है? मेलामाइन से। किचन वेयर, जैसे मैंने बताया कि शादी में हम जो हमें जो खाने को प्लेट दी जाती है वो किससे बनी है? मेलामाइन से। वो भी क्या है? Kitchen wares. जो हम डिनर सेट यूज़ करते हैं घर के अंदर, वो भी क्या है? अपना मेलामाइन से बना है। फैब्रिक्स which resist fire, ऐसे फैब्रिक्स बनाते हैं जो फायर को रेजिस्ट करते हैं। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है plastics as a material of choice three point five. हमने प्लास्टिक को एज ए मटेरियल क्यों चूज़ किया है? तो अगर आपसे कभी भी क्वेश्चन पूछा जाए कि plastic as a material of choice क्यों है, तो आपको ये चार चीज़ें तो याद रखनी है। या प्रॉपर्टीज़ पूछा जाए प्लास्टिक के बारे में या फिर एडवांटेजेस पूछा जाए प्लास्टिक के, तो आपको ये चार चीज़ याद होनी चाहिए। लाइट वेट, फर्स्ट ये क्या है? प्लास्टिक बहुत ही लाइट वेट है। अगर आप एक हाथ में प्लास्टिक का कंटेनर और दूसरे हाथ में आप कांच का कंटेनर उठा के देखेंगे तो आपको ये कांच का कंटेनर क्या लगेगा? हैवी लगेगा। तो पहली प्रॉपर्टी क्या है प्लास्टिक की, एडवांटेज क्या है कि ये लाइट वेट है। लाइट वेट है इसलिए हम इसको कार्स में, एयरक्राफ्ट्स में और स्पेस क्राफ्ट्स में यूज़ करते हैं। किसको? प्लास्टिक को। Second one is lower price. तो इकोनॉमिकली क्या है प्लास्टिक, क्या है? चीपर है other than other than other materials, है ना। एंड गुड स्ट्रेंथ, प्लास्टिक की स्ट्रेंथ भी क्या है? गुड है। देखना आप जो प्लास्टिक के जो कंटेनर है काफ़ी सालों तक चलते हैं, लेकिन आप किसी और मटेरियल के कंटेनर यूज़ कर लोगे तो कुछ करोड़ हो जाएंगे, किसी में रस्ट लग जाएगा और कुछ क्या हो जाएंगे, टूट जाएंगे। And the fourth one is easily handling. हम प्लास्टिक को ईजिली हैंडल कर सकते हैं। कैसे? हैंडलिंग का मतलब क्या है? जैसे हम वॉश कर रहे हैं ना, जैसे प्लास्टिक के किसी कंटेनर को वॉश कर रहे हैं और कांच के कंटेनर को वॉश कर रहे हैं, तो प्लास्टिक के कंटेनर को साफ वॉश करने में भी क्या होगा, कम मेहनत लगेगी, और कांच के कंटेनर को वॉश करने में ज़्यादा मेहनत लगेगी। सेम कांच का कंटेनर अगर स्लिप हो गया अपने हाथों से तो क्या हो जाएगा, वो टूट जाएगा। और सेकंड क्या है, एक जगह से तो दूसरी जगह हमें ट्रांसफ़र करना है, तो प्लास्टिक के कंटेनर को तो हम ईजिली ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बट अदर मटेरियल्स को हमें ट्रांसफ़र ट्रांसपोर्ट करने के लिए क्या एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत पड़ती है। तो ये चार ऐसे एडवांटेज हैं प्लास्टिक को, उसको as a material of choice बनाते हैं। सेकंड हमारा नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्लास्टिक। अब आपके बुक पे तीन चार कैरेक्टरिस्टिक्स लिखे हुए हैं प्लास्टिक को, और ये डायरेक्ट फाइव मार्क्स में आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्लास्टिक क्या है। तो first one is plastic is non reactive.
सबसे पहले तो आपको ये याद ही रखना पड़ेगा कि प्लास्टिक एक नॉन रिएक्टिव मटेरियल, कैसे? Do not react with water and air. Water और एयर के साथ ही तो रिएक्ट करता ही नहीं है, तो अपने तो बहुत अच्छी बात है कि कोई भी प्लास्टिक वाटर और एयर के साथ रिएक्ट नहीं करेगा। अगर हम प्लास्टिक से प्लास्टिक की बजाय दूसरा मटेरियल यूज़ करते हैं तो जनरली सारे मटेरियल्स क्या हैं कि सारे मेटल्स क्या हैं, वाटर और एयर के साथ रिएक्ट करते हैं। जैसे कि हमने chapter metals and non metals में पढ़ा था कि नॉर्मली सारे के सारे मेटल्स क्या हैं, वाटर और एयर के साथ रिएक्ट कर सकते हैं। एग्जाम्पल अपना आयरन, अगर आयरन वाटर और एयर के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या फॉर्म कर देगा, रस्ट फॉर्म कर देगा। और हाँ, अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगे तो please like it, subscribe it and share it with your friends, which means lots to me. अब हम हमारे टॉपिक पे वापस आ जाते हैं, ठीक है। तो मेटल्स क्या है, जनरली सभी के सब वाटर और एयर के साथ रिएक्ट करते हैं, लेकिन प्लास्टिक क्या है, नॉन रिएक्टिव है with water and air. Second, do not corroded easily. इसका मतलब यह है कि सपोज करो हमने प्लास्टिक का कंटेनर लिया है ना, इस प्लास्टिक के कंटेनर के अंदर हमने कोई केमिकल डाल दिया, तो कोरोडेड का मतलब है कि इस केमिकल का कुछ पार्ट क्या चले जाएगा, प्लास्टिक में चढ़ जाएगा, और कुछ पार्ट प्लास्टिक का किस में आ जाएगा, केमिकल में। तो कोरोडेड का मतलब क्या है कि जो भी हम केमिकल यूज़ करेंगे, कोई भी हम मटेरियल हम यूज़ कर रहे हैं उसके अंदर, तो उसका कुछ पार्ट किस में जा रहा है, प्लास्टिक में, और प्लास्टिक का कुछ पार्ट क्या जा रहा है, उस केमिकल में। और ये ईजिली कोरोडेड नहीं है, इसलिए use to store various kinds of material, बहुत सारे मटेरियल्स हम यूज़ कर सकते हैं इंक्लूडिंग मैनी केमिकल्स, यानी कि हम केमिकल्स को स्टोर करने के लिए प्लास्टिक यूज़ करते हैं। सेकेंड पॉइंट है अपना, प्लास्टिक is light, strong और ड्यूरेबल। जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया कि क्या है, लाइट वेट है, लो प्राइस है, गुड स्ट्रेंथ है और ईजिली हैंडलिंग है। तो प्लास्टिक is light, वही मतलब हो गया स्ट्रॉन्ग, गुड स्ट्रेंथ है तो ये क्या बन गया, स्ट्रॉन्ग, और ये क्या ज़्यादा चलेगा, ईजिली हैंडलिंग है तो ये क्या चलेगा, ज़्यादा, इसलिए क्या हो जाएगा, ड्यूरेबल। तो लाइट, स्ट्रॉन्ग और ड्यूरेबल की वजह से हम प्लास्टिक को बहुत सारे हाउस होल्ड आर्टिकल्स में यूज़ करते हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्लास्टिक में थर्ड पॉइंट है प्लास्टिक्स are poor conductor. जैसे कि हम जानते हैं कि plastics are poor conductor of heat and electricity. हमने थर्मोसेटिंग प्लास्टिक में हमने बैकलाइट एंड मेलामाइन का एग्जाम्पल लिया था, उसके अंदर हमने देखा था कि दोनों के दोनों क्या है, poor conductor of heat and electricity. इसलिए बैकलाइट किस में यूज़ होता है, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज में, हैंडल्स ऑफ वेरियस यूटेंसिल में। आपने जाके देखोगे तो किचन वेयर्स के जो बहुत सारे हैंडल्स होते हैं वो सारे के सारे किससे बने हुए हैं, बैकलाइट से। और इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज जैसे हमारे स्विच बोर्ड है, वायर्स है, वायर्स के ऊपर कोटिंग भी किसकी रहती है, प्लास्टिक की रहती है। स्क्रू ड्राइवर यूज़ करते हैं जो कि हमारा इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज है, उसके ऊपर भी किसकी कोटिंग होती है, प्लास्टिक कोटिंग। आपके घर में जो टेस्टर रखा होगा उसके ऊपर भी कोटिंग किसकी होगी, बैकलाइट की, जो कि क्या है, प्लास्टिक। अगर हम प्लास्टिक के फर्दर यूज़ देखें तो किसमें यूज़ हो रहा है, हेल्थ केयर इंडस्ट्रीज़ में।
Packing of tablets, जो लिक्विड सिरप्स होते हैं उनकी बॉटल्स भी किसकी होती है, मोस्टली प्लास्टिक की होती है। और जो मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, जैसे आप देखोगे सीरिंज है किससे बना है, प्लास्टिक से, ग्लूकोज की बोतल है प्लास्टिक से, जो पाइप्स हम यूज़ कर रहे हैं अपने मेडिकल मेडिकल फील्ड में वो सारे के सारे किससे बने हुए हैं, प्लास्टिक से। Second one is special plastic cookware. तो ऐसे कुकवेयर कुछ स्पेशल कंडीशन में जैसे हम यूज़ करते हैं माइक्रोवेव ओवन के अंदर प्लास्टिक के वेसल्स यूज़ करते हैं, जो उसके अंदर हम खाना डाल के पकाते हो खाना तो क्या होता है, पक जाता है, लेकिन उस प्लास्टिक के वेसल्स को क्या कुछ भी नहीं होता। तो ऐसे जो स्पेशल कुकवेयर होते हैं हम जो किचन के अंदर यूज़ करते हैं जनरली माइक्रोवेव और ओवन के अंदर, उसके अंदर हम क्या यूज़ कर रहे हैं, प्लास्टिक यूज़ कर रहे हैं। Third one is Teflon on which oil and water do not stick. हम देखेंगे कि हमारे घर में क्या नॉन स्टिक तवा होता है जिसके ऊपर क्या है ऑयल आके आके क्या होता है, स्टिक नहीं होता। And the last one is fire proof plastic, कि फायर को कौन रेजिस्ट करता है, मेलामाइन फायर को रेजिस्ट करता है। तो मेलामाइन का कुछ portion, uniforms of fireman have coating of melamine. जो फायर वर्कर्स यूज़ होते हैं, जो फायर इंडस्ट्री में जो फायरमैन काम करते हैं उनके यूनिफॉर्म में क्या है, मेलामाइन का कुछ पोर्शन होता है। मेलामाइन का पोर्शन क्या करता है, उसको फायर को रेजिस्ट करता है। अगर आपने मेरी इस चैप्टर की प्रीवियस वीडियोस देखी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि कॉटन के पॉलीमर का नाम क्या है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है three point six plastic and the environment. इसमें हम देखेंगे कि प्लास्टिक इन्वायरमेंट आपस में कैसा रिलेशनशिप शेयर करते हैं, लेकिन उससे पहले हमें दो टर्म समझनी पड़ेगी। First one is biodegradable and second one is non biodegradable. इस टर्म में देखो बायोडिग्रेडेबल, बायो मतलब बायो मतलब बैक्टीरिया जो कि डिग्रेड कर देते हैं, और इसमें क्या है non biodegradable. A material which get decompose through natural process, जो कम्प्लीटली क्या हो जाते हैं, डिकम्पोज हो जाते हैं। तो ऐसे मटेरियल जो कि कम्प्लीटली डिकम्पोज हो जाते हैं through natural process by bacteria, उन मटेरियल्स को हम क्या बोलते हैं, बायोडिग्रेडेबल। जस्ट इसका उल्टा क्या हो जाएगा, non biodegradable. A material which is not easily, क्या आएगा, which is not easily decomposed by natural process, इसको क्या बोलेंगे हम, नॉन बायोडिग्रेडेबल। तो ऐसे मटेरियल जो बायोडिग्रेड हो जाते हैं तो क्या करेंगे अपने, क्या होंगे वो, इन्वायरमेंट फ्रेंडली होंगे ना। तो ये वाला चीज़ क्या है अपना, इन्वायरमेंटल फ्रेंडली है। बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स क्या है, इन्वायरमेंटल फ्रेंडली है। और ये इन्वायरमेंटल फ्रेंडली नहीं है तो ये क्या करेगा, कॉज करेगा क्या, पॉल्यूशन। तो आप डिफरेंस बिटवीन में भी लिख सकते हो कि ये तो कम्प्लीटली डिकम्पोज हो जाते हैं, नॉन बायोडिग्रेडेबल डिकम्पोज नहीं होते, और ये इन्वायरमेंटल फ्रेंडली होते हैं और ये क्या करते हैं, कॉज करते हैं पॉल्यूशन को। तो आप मुझे बताओगे तो प्लास्टिक किसके अंदर आता है, प्लास्टिक जल्दी से डिकम्पोज नहीं होता, तो प्लास्टिक किसके अंदर आता है, नॉन बायोडिग्रेडेबल। अब आप इजीली बता सकते हैं, आप मार्केट में जाते हो तो जनरली प्लास्टिक इतना यूज़ हो रहा है, हम कोई भी चीज़ खरीदते हो शॉपकीपर क्या करते हैं, प्लास्टिक के अंदर रैप करके देते हैं। प्लास्टिक के अंदर रैप करके नहीं देंगे तो आपके यहाँ पॉलीथीन बैग पकड़ा देंगे। तो इसकी वजह से क्या हो रहा है, इतना सारा हमारे घर के अंदर इतना सारा पॉलीथीन एक्यूमुलेट हो रहा है। अब घर के अंदर तो हम उसे रख नहीं सकते, उसको हम क्या करते हैं, थ्रो करते हैं, और थ्रो करते हैं तो वो क्या है, नॉन बायोडिग्रेडेबल, और क्या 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 कॉज कर रहा है, पॉल्यूशन कॉज कर रहा है। तो हम देखेंगे causes the environmental pollution. First one is accumulate. अब कैसे एक्यूमुलेट हो रहा है? अगर हमारे घर में बहुत सारे पॉलीथीन इकट्ठा हो गए, आप देखोगे पॉलीथीन बैग्स बहुत सारे हो गए, स्वच्छ भारत अभियान के थ्रू हम उसको क्या है, डस्टबिन में दे देंगे। डस्टबिन में क्या हो रहा है कि पूरा का पूरा ट्रक क्या है कचरे का, कहाँ जाके ऐसे एरिया पे जहाँ पे कचरा डंप करते हैं वहाँ पर अगर कोई हमारा जानवर स्पेशली काऊ ये खाते हैं, अगर ये स्वेलो कर जाते हैं पॉलीथीन बैग्स को तो क्या कॉज करते हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम उनका क्या होता है, डैमेज हो जाता है, और उनका डाइजेस्टिव सिस्टम भी क्या हो जाता है, डैमेज। उनकी जो स्टमक की लाइनिंग में पॉलीथीन बैग फंस जाते हैं तो उनसे क्या होती है, उनकी डेथ भी हो सकती है। अगर उनके रेस्पिरेटरी पाइप के अंदर फंस गया तो उनको रेस्पिरेटरी कॉज हो जाएंगे, रेस्पिरेटरी सिस्टम उनका फेल हो जाएगा और उनकी क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। सेकेंड आप देखोगे अगर हमने उस कूड़े को नाली में बहा दिया, नाली में बहाने के बाद क्या हो जाएंगे, हमारे ड्रेन्स क्या हो जाएंगे, क्लॉग हो जाएंगे, है ना। और बारिश आएगी, बारिश आएगी तो क्या होएगा, पानी उन ड्रेन्स के थ्रू बाहर नहीं जाएगा और चारों तरफ क्या हो जाएगा, पानी फ्लडिंग आ जाएगी। दूसरा रीज़न ये है कि अगर ये गार्बेज ड्रेन्स के थ्रू नदी में जाएगा, जैसे आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हो कि ड्रेन के थ्रू नदी में जाएगी तो हमारे क्या हो जाएगा, वाटर पॉल्यूशन हो जाएगा। अगर बहुत सारा एक्यूमुलेट हो जाएगा सॉइल के ऊपर तो सॉइल पॉल्यूशन हो जाएगा। अगर हम इसको जलाते हैं, उस वेस्ट को हम जलाने की कोशिश करते हैं तो क्या करते हैं, पॉइजनस फ्यूम्स रिलीज़ करते हैं। एक तो वो कम्प्लीटली बर्न नहीं होगा और जितना भी बर्न होगा वो पॉइजनस फ्यूम्स उसके अंदर से रिलीज़ होंगे, जो कि क्या कॉज करेंगी, एयर पॉल्यूशन। तो हम देखेंगे कि एक्यूमुलेशन की वजह से, सिर्फ और सिर्फ एक्यूमुलेशन की वजह से एयर पॉल्यूशन भी हो रहा है अपना। जलाएंगे पॉइजनस गैस निकलेगी, एयर पॉल्यूशन हो जाएगा। अगर सॉइल के ऊपर एक्यूमुलेट हो गया तो सॉइल पॉल्यूशन हो जाएगा। अगर ड्रेन्स में एक्यूमुलेट हो गया और ड्रेन्स के थ्रू नदी में जाएगा तो हमारा क्या हो जाएगा, वाटर पॉल्यूशन हो जाएगा। तो कैसे प्लास्टिक पॉल्यूशन क्रिएट करता है हमारे इन्वायरमेंट में, है ना। अब ये दो पॉइंट क्लियर करेंगे कि हम ऐसे कौन कौन से ऑपरेशन यूज़ करें जिसकी वजह से प्लास्टिक का यूज़ क्या हो, मिनिमाइज हो जाए। फर्स्ट कि हम पॉलीथीन को कम्प्लीटली नेग्लेक्ट कर दें और कॉटन और जूट के बैग्स को यूज़ करें। हम दुकानदार के पास जाएं और पॉलीथीन लेने से मना कर दें और अपने घर से कॉटन या फिर जूट का बैग लेके जाए और उसके अंदर अपना सामान लेके आए। Second one is waste is collected separately. जो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है हमारे घर का उसको अलग कलेक्ट करें और जो नॉन बायोडिग्रेडेबल है उसको अलग करके दोनों को सेपरेट हम भेजें। तो बायोडिग्रेडेबल क्या होगा, एक जगह डंप हो जाएंगे, सारे के सारे क्या हो जाएंगे, बायोडिग्रेड हो जाए। थर्ड वन is reduce. हम प्लास्टिक के यूज़ को ही बिल्कुल रिड्यूस कर दें, कम से कम जितना हो सके हम उसको यूज़ करें। इसके बाद है फाइव are principal. इस फाइव are principal में हम पढ़ेंगे about reduce, recycle, reuse, refuse and recover. And do not throw plastic bags. हमें प्लास्टिक बैग्स को रोड साइड में या फिर ड्रेन्स में डंप नहीं करना चाहिए। हमें प्रॉपर इनको जो हमारे घर में जो कचरे वाली गाड़ियाँ आती हैं कचरा लेने के लिए उसी के अंदर थ्रो करना है, हमें इधर उधर थ्रो नहीं करना है। And the last one is recycle. अगर प्लास्टिक हमने यूज़ भी कर लिया तो हमें क्या यूज़ करना है, हमें थर्मोप्लास्टिक यूज़ करना है, जिसको हम क्या कर सकते हैं, डिफॉर्म करके दोबारा दोबारा यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि हमने देखा कि प्लास्टिक कैसे पॉल्यूशन कॉज कर रहा है हमारे इन्वायरमेंट के अंदर, तो हम फाइव are principle use कर सकते हैं डेली रूटीन में, जिसकी वजह से जो प्लास्टिक है जो एक्यूमुलेट हो जाता है वो भी कम हो जाएगा और जो इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन कॉज कर रहा है प्लास्टिक वो भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ऐसे फाइव are principal है जो हमें अपने डेली रूटीन में यूज़ करेंगे, अपने लाइफ में यूज़ करेंगे, तो जो हमारे जो इन्वायरमेंट के ऊपर प्लास्टिक का बर्डन है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो first one is refuse. Refuse मतलब हमें कम्प्लीटली रिफ्यूज़ करना है, हमें ये सोचना है कि भाई हमें तो प्लास्टिक यूज़ ही नहीं करना। आप कम्प्लीटली रिफ्यूज़ कर दो प्लास्टिक को यूज़ करने। अब प्लास्टिक को कम्प्लीटली रिफ्यूज़ कैसे करोगे कि आप पॉलीथीन की बजाय, शॉपकीपर से पॉलीथीन लेने की बजाय आप क्या करो, घर से कॉटन और जूट के कैरी बैग ले जाओ और जाके उसको बोल दो भैया हमारा सामान तो इसके अंदर पैक कर दो। हमने कम्प्लीटली रिफ्यूज़ कर दिया कि कोई भी मटेरियल जो हमारे इन्वायरमेंट में पॉल्यूशन कॉज कर रहा है उस मटेरियल को हमने क्या किया, कम्प्लीटली रिफ्यूज़ कर दिया कि अब हम अपने डेली रूटीन में इस मटेरियल को यूज़ नहीं करेंगे। Second one is reduce. Reduce का मतलब अगर बाय चांस ऐसा केस है कि हम रिफ्यूज़ नहीं कर सकते उस मटेरियल को, हमें यूज़ करना ही पड़ेगा, तो हम उसकी उसकी ज़रूरत को क्या करेंगे, रिड्यूस कर देंगे, थोड़ा सा कम कर देंगे। कैसे, हम एक शॉपकीपर के पास गए, सपोज करो हम सब्जी लेने गए, एक पॉलीथीन में हमने एक सब्जी ले ली, फिर हम सेकंड शॉपकीपर के पास गए, दूसरी सब्जी ली, तो हमें क्या बोलना है, नहीं इसी भैया इसी पॉलीथीन के अंदर क्या कर दो, दूसरा सामान भी इसी के अंदर डाल दो। हमें दूसरे सामान के लिए दूसरी पॉलीथीन और तीसरे सामान के लिए तीसरी पॉलीथीन लेने की नीड नहीं है। तो हम अगर हम जाते हैं नॉर्मली तो हम घर में क्या करते हैं, सब्जी लेने के लिए जाते हैं तो हम क्या करते हैं, नॉर्मली सात पॉलीथीन उठा के ले आते हैं ना, लेकिन अब क्या करें, हम रिड्यूस करें, तो इस केस में हम घर में क्या लेके आएंगे, सिर्फ एक ही पॉलीथीन लेके आएंगे। रिड्यूस के अंदर जो मटेरियल इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन कॉज कर रहा है हमें उसके यूज़ को क्या करना है, रिड्यूस करना है। जहाँ पे एक पर्सन सात पॉलीथीन यूज़ करता है, अब वो एक ही पॉलीथीन यूज़ करेगा तो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, उस मटेरियल का यूज़ क्या हो जाएगा, रिड्यूस, कम हो जाएगा। ठीक है, रिफ्यूज़ में तो कम्प्लीटली रिफ्यूज़ कर दो, हम यूज़ नहीं करेंगे। रिड्यूस में यूज़ करेंगे बट एक लिमिट तक यूज़ करेंगे। थर्ड वन is reuse. अगर हम उसको यूज़ भी कर रहे हैं तो उसी पॉलीथीन को, उसी चीज़ को हमें क्या करना है, बार बार रीयूज़ करना है। सपोज़ करो पॉलीथीन हमारे घर में आ गई, अब यही पॉलीथीन हम फर्दर शॉपिंग करने जाएंगे तो उसी पॉलीथीन को लेके जाएंगे, या फिर कोई प्लास्टिक कंटेनर हमारे पास है उसमें कुछ खाने पीने का सामान हमारे घर में है जो खाली हो जाए तो उसके अंदर हम कुछ सामान भर के रख सकते हैं, तो हम उसको बार बार क्या कर रहे हैं, रीयूज़। ऐसा नहीं कि एक बार उसमें प्रोडक्ट आया, हमने उस प्रोडक्ट को यूज़ किया और उसको गार्बेज की तरह उस प्लास्टिक को फेंक दिया, ऐसा नहीं करना। उस प्लास्टिक को हम बहुत सारे यूज़ में ले सकते हैं, तो उसको हम क्या कर रहे हैं, रीयूज़ कर रहे हैं। ठीक है, थर्ड हो गया। फोर्थ रिसाइकल, है ना। अगर ऐसा प्लास्टिक है, ऐसा कोई मटेरियल जिसको हम रिसाइकल कर सकते हैं, तो हमें उसे क्या करना चाहिए, अपने घर में एक कोने में एक्यूमुलेट करना चाहिए और जब कबाड़ी वाला है उसको हमें दे देना चाहिए। हमें क्या बोलना चाहिए, भैया अगर ये मटेरियल रिसाइकल हो रहा है तो इस मटेरियल को क्या करो, रिसाइकल कर दो। ऐसे नहीं उसे गार्बेज समझ के कहीं पर डंप कर दो और वो एक्यूमुलेट हो जाए और सॉइल पोल्यूशन कॉज करे। तो ऐसे मटेरियल्स या ऐसे प्लास्टिक जो रिसाइकल हो सकते हैं उनको हमें क्या करना चाहिए, रिसाइकल करना चाहिए। रिसाइकल मतलब दोबारा यूज़ में लेना चाहिए। मे बी उसको डिफॉर्म करके, उसके शेप चेंज करके, उसका साइज साइज चेंज करके, उसके यूजेज चेंज करके हम उसको क्या कर सकते हैं, दोबारा यूज़ में ले सकते हैं। उसको हम क्या बोलते हैं, recycle. And the most important recover. इस रिसाइकल के अंदर आप है ना पेपर का भी एग्जाम्पल ले सकते हो। जैसे हमारे स्कूल के बुक्स, नोटबुक्स जो हमारे काम नहीं आते, भर चुके हैं, हम उसको क्या देते हैं, रद्दी वाले को देते हैं। फिर वो फर्दर वो दोबारा उन पेपर्स को, बुक्स को यूज़ करके दोबारा से क्या बना देता है, न्यू पेपर बना देता है। अब बात करते हैं हम रिकवर की। रिकवर क्या है, अब ये सारे प्लास्टिक या फिर हम जो कागज़ पेपर यूज़ कर रहे हैं उन सब के लिए क्या क्या हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है ना। कैसे हम बहुत सारे पेड़ पौधे काट रहे हैं, बहुत सारे पेड़ पौधे काट रहे हैं। अगर हमें पेपर बनाना है तो ऑब्वियसली हमें पेड़ तो काटने ही पड़ेंगे। तो मान लो जितने पेड़ हमने काटे हैं उतने ही पेड़ हम वापस उगा दें तो उस चीज़ को क्या बोलते हैं, रिकवर। यानी कि जो हानि हुई है हमें उसको रिकवर करना है, हमें उसको फुलफिल करना है कि जो हानि हुई है वो क्या हो जाए, बैलेंस हो जाए। इसी के साथ हमारा चैप्टर फिनिश होता है। होप सो आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। अब हम आपको मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियोज़ में। जब तक के लिए stay healthy and good bye.